We are discussing about commutation relations और आज हमने जो commutator open करना है वो हमारे पास commutator है angular momentum और linear momentum का commutator So, commutator का answer 0 आएगा, it means के हम इन दोनों operators की simultaneously values को define कर सकते हैं So, let's see how to solve this commutator So, first LX P square is equals to यहाँ पर P square हमारे पास P X square, P Y square और P Z square इन टीनों momentums के sum के बराबर है तो हम यहाँ पर इसकी value लगाएंगे LX P X square प्लस P Y square प्लस P Z square तो जब यह commutator open होगा हमारा, यह किसना से commutator open होगा? यह commutator open होगा LX P X square के commutator के प्लस LX P Y square का commutator प्लस LX P Z square के commutator के अब separately इनके सब के commutator को हम open करते हैं तो यह हमारे पास क्या term बनेगी LX P X square minus P X square LX इस चीज़ का commutator हमारे पास यह open हुआ क्योंकि हमें पता है कि commutators को open किया जाता है commutators को open करने का तरीका है AB का अगर commutator है तो AB minus BA तो इसी तरह से हमने LX P X square minus P X square LX अब इसी तरह से next का commutator open होगा LX P Y square minus P Y square LX और last one भी इसी तरह से open होगा LX P Z square minus P Z square LX हमने apply करना है addition subtraction rule apply addition subtraction rule उससे क्या होगा जो term हम add कर रहे है वही term हम subtract कर रहे है LX P X square अब इनके बीच में इन दो terms के बीच में हमने term को subtract भी करना है और add भी करना है किस तरह से P X LX P X प्लस यही term हम add करेंगे P X LX P X और यह term as it is आजएगी P X square LX अब second term लिखेंगे प्लस LX P Y square इसमें भी पहले minus करेंगे P Y LX P Y फिर इसी term को add करेंगे P Y LX P Y और फिर इसकी second term आजएगी minus P Y square LX इसी तरह से हम third वाली को solve करेंगे प्लस LX P Z square माइनस करेंगे यही term P Z LX P Z और इसी term को add करेंगे P Z LX P Z और इसकी last वाली term आजएगी minus P Z square LX यहां तक clear है अब next देखते हैं अब next हमने क्या करना है दो-दो terms में से common निकालते जाना है यह हमारे पास किसरा से बनेगा यह बनेगा L LX P X minus P X LX और हम common निकाल रहे हैं इस side से last term हमने यहां से common ली इस सरफ से P X common आ गया तो यह वाली term हमारी बच गए और यहां से P X common निकाला यह भी last से है तो यह हम start में नहीं लिखेंगे जिस side से हम common निकारें हम उस value को उसी side पे लिखेंगे plus अब इसमें यहां पर P X किया रहे हैं और यहां पर P X है तो हम start से common निकालेंगे तो यह हमारे पास आ जाएगा LX यह वाली P X हमने common ली तो यहां पर बचा LX P X माइनस यहां पर एक common आ गया तो एक P X बच गया और साथ में LX आ गया इसी तरह से बाकी terms में से भी हम common निकालेंगे पहले last से निकलेगा फिर first से निकलेगा तो यह हमारे पास आ गया plus यहां से हम last से P Y को common निका रहें तो हमारे पास LX यहां से P Y common आ गया तो P Y बच गया minus P Y LX क्योंकि last फ़ला हमने common निकाल लिया plus अब यहां से हम star से common निकालेंगे तो यह आ जाएगा P Y यहां पर LX P Y minus P Y एक common आ गया तो एक बचा और साथ में आ गया LX इसी तरह से आखरी term में से भी हम common निकालेंगे पहले P Z N से निकलेगा common P Z minus P Z LX यहां पर P Z आ गया अब star से common निकालेंगे P Z को तो यह हमारे पास बचा LX P Z minus P Z LX यह complicated सा लग रहा लेकिन बहुत तीजी है सबसे पहले हमने basically हम इसकी values को substitute करके इस commutator को solve करना चाहरे है तो इसलिए हमने सबसे पहले addition, subtraction rule को apply किया फिर देखा दो-दो terms में से common निकाला अब इसमें हमारे पास order बहुत ज़्यादा matter करता है तो इसलिए अगर हम last से common ले रहे हैं अगर हमने end से common लिया है तो हम उसको वहीं पे लगाएंगे तो इस वज़ा से order बहुत ज़्यादा matter करता है तो इसको हम ज़रा तसलिए के साथ solve करेंगे अब अगर हम इसको गोर से देखें तो ये बन रहा LX PX minus PX LX मतलब कि ये LX और PX का commutator बन रहा है तो इसको हम लिख सकते हैं LX PX commutator और ये PX as it is साथ आ गया प्लस ये PX as it is आ गया अगें ये LX और PX का commutator बन रहा है तो ये हम इसी तरह से लिखेंगे फिर प्लस आ गया अब ये देखें ये LX और PY का commutator बन रहा है तो हम लिखेंगे LX PY और इसके बाहिर को मना रहा है PY प्लस यहां से भी PY आ गया और ये हमारे पास commutator किसका बन रहा है ये भी LX PY का commutator बन रहा है अगें लास्ट टर्म्स का देखते हैं यहां से प्लस ये LX PZ का commutator बन रहा है LX PZ और बाहिर को मना रहा है PZ प्लस यहां से स्टार्ट में PZ आ गया और यहां पे LX और PZ का commutator है यहां तक clear है अब हम next step देखते हैं तो हमारे पास ये values आ गी अब हमें पता है कि इसमें LX PX LX PY और LX PZR है तो हमने इसके commutator की values को recall किया LX जब हमारे पास same हो न X's like XX है YY है और ZZ है उनकी values हमारे पास उनका हमेशा commutator हमारे पास 0 आता है और अगर different हो तो उनकी values आती है तो यहां से एक चीसों हमें clear है कि LX PX का commutator हमारे पास 0 आ रहे अब next LX और PY का commutator क्या होगा इसका commutator जब हम solve करते हैं तो हमारे पास IOTA H-Cut PZ की form तो इसका commutator हमारे पास IOTA H-Cut PZ की form में होता है और LX PZ का commutator minus IOTA H-Cut PY है इसमें भी order बड़ा matter करता है XY और Z अगर तो हमारा पहले X और बाद में Y आ रहा है तो positive Z answer होगा इसी तरह से अगर पहले Z और बाद में X आ रहा है Z और X आ रहा है तो answer positive Y होगा लेकिन अगर X और Z होगा तो answer will be minus Y में मतलब हमारे पास axis जो है वो minus में होगा तो यहाँ पे X और Y में है तो answer Z की form में आ रहा है और यहाँ पे X और Z opposite है तो minus में आ रहा है तो यह इनको याद रखने का असान तरीक है अब इनकी values को simply हम वहाँ पे substitute करेंगे तो हमारे पास LX PX की जगा पे 0 आ जाएगा और साथ में आ रहा है PX plus again PX और LX PX की जगा पे 0 आ गया plus LX PY LX PY किसके एकवल है IOTA H-Cut P Z के और साथ multiply क्या हो रहा है PY okay plus PY आ गया और साथ में again LX PY की वैल्यू आ गई IOTA H-Cut P C plus LX PZ की वैल्यू क्या आ रही है minus IOTA H-Cut PY और साथ में multiply क्या हो रहा है PZ plus PZ और LX PZ की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है यह हमारे पास आ रही है minus IOTA H-Cut PY अब इनको सरह simplify करते है 0 plus 0 यह 00 आ गी term plus IOTA H-Cut PY PZ यह हमारे पास आ गई plus इसको भी जरह simplify करें IOTA H-Cut PY PZ आ गया अब यह plus minus minus हो गया IOTA H-Cut PY PZ यह भी term आ गई plus minus minus हो गया IOTA H-Cut PY PZ इसका भी यह order आ गया अब यह plus में term है यह minus में है यह plus में है यह minus में है overall answer क्या आ गया 0 It means कि LX और P स्क्यार का answer हमारे पास क्या आ रहे है इसका commutator हमारे पास 0 के एक वला आ रहे है तो यह था आज का हमारा topic होप सो आपको समझा आ गई होगी फी work पर किt यह करना आ गई हो ढ आ हेएशा है यह किता आ आ गो ओया है आ आ ठाब्स